आप देख रहे हैं Jalaun Metro जनपद की आवाज।
अपनी गायकी से दुनिया भर में अमर हुई भारत रत्न लता मंगेशकर की जयंती पर जालौन जनपद के आटा में अरविंद माधुरी तिवारी महाविद्यालय में समारोह आयोजित हुआ। इस अवसर पर उनके नाम से घोषित लता मंगेशकर पुरस्कार से बीएससी छात्रा दिव्या पाल को सम्मानित किया गया। सम्मान समारोह की मुख्य अतिथि उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार मंडल की प्रदेश महामंत्री शशि सोमेंद्र सिंह ने कहा कि विद्यार्थी वर्ग को कठिन मेहनत से कभी घबराना नहीं चाहिए। लता मंगेशकर को पहले तपना पड़ा तब वह अपने जीवन में निखार ला पाईं। प्रबंधक नम्रता तिवारी दीक्षित ने कहा कि जिंदगी में कितनी भी कठिनाइयाँ क्यों न आएं, लेकिन घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि मेहनत के द्वारा ही व्यक्ति अपने लक्ष्य तक पहुंच सकेगा। जो मेहनत करने से यदि डर गया तो समझो उसने अपनी मंजिल खो दी। उन्होंने कहा कि लता मंगेशकर का जीवन विपरीत परिस्थितियों में भी सफलता पाने का सबसे अच्छा उदाहरण है। प्रमुख अतिथि मुस्कान इंस्टीट्यूट की संस्थापक प्रभा शुक्ला ने परिश्रम और धैर्य का महत्व बताया। कहा कि लता के जीवन में यदि धैर्य न होता तो वे अपनी उम्मीदों को कभी पूरा न कर पाती। प्रबंधक नम्रता तिवारी दीक्षित ने कहा कि सफलता के पीछे अनुशासन और समर्पण की ही मुख्य भूमिका मुख्य होती है। प्राचार्य डॉक्टर राकेश द्विवेदी ने कहा कि लता ने अपने परिवार के लिए जो त्याग और समर्पण किया, ऐसा हर कोई नहीं कर पाता। उन्होंने कठिन परिश्रम से चुनौतियों को हराया। इस अवसर पर बीएससी छात्रा दिव्या पाल को 2500 की नगद धनराशि और प्रमाण पत्र देकर अतिथियों द्वारा सम्मानित किया गया। इसके पूर्व दीप प्रज्वलन और सरस्वती वंदना के साथ समारोह की शुरुआत हुई। शिफा, सानिया, खुशबू ने गीत प्रस्तुत किया। संचालन काव्या पटेल ने किया। इस अवसर पर योगेश पांडे, के के अग्रवाल, अनिल सिंह, अनूप गुप्ता, आरती पांडे, रेणुका साहू, सोनल पचौरी, कौशिकी, मुस्कान, पलक, जाह्नवी, उर्मिला, वंदना, अंशिका सिंह, साहिल, शिवा, अनिकेत आदि उपस्थित थे। Jalaun Metro से ब्यूरो रिपोर्ट।
होता नहीं था हमारे टाइम जब हम पढ़ते थे तो टीवी नहीं था। बहुत बाद में टीवी आया। रेडियो में उनका म्यूज़िक सुन रहे थे हम। तो उन्होंने बताया इंदौर से थी आप, मध्य प्रदेश से थी। तो उन्होंने में सुनाई दिया कि उनके पिताजी हृदयनाथ मंगेशकर हृदयनाथ मंगेशकर, क्योंकि अभी कुछ ज़्यादा स्टडी नहीं किया है, जितना मुझे अपने से पता है वो मैं आपको बता रही हूँ। बच्चों को ट्यूशन देते थे संगीत।
Jalaun metro news channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जालौन जनपद से जुड़ी खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।